नमस्ते, मैं आकाश विश्वास आप सबका स्वागत करता हूँ Baatein Kheti Ki के आज की इस कड़ी में। आज की इस कड़ी में हम बात करेंगे केले की खेती और उसके तौर तरीकों पे। चर्चा को आगे बढ़ाएँगे कृषि विशेषज्ञ डॉक्टर अवधेश शुक्ला जी के साथ। डॉक्टर साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे स्टूडियो में।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद आपको।
आ, जैसे कि हम आज केले पे बात करना चाह रहे हैं, तो एक कहावत है कि धान, पान और केला ये तीनों पानी के चेला। इस जुमले को समझना चाहूँगा सबसे पहले।
बहुत बढ़िया आपने शुरुआत की है। देखिए, ये किसी कवि ने जो कहा है, वो उसका कहने का उसका जो आशय है, धान, पान और केला। धान को भी पानी की बहुत ज़रूरत पड़ती है, पान को भी पानी की आवश्यकता पड़ती है, क्योंकि आपने देखा होगा कि जब किसी की दुकान पे आप पान वाले दुकान पर जाइए तो वो पान जो है पानी के ही तसले में, पानी के तसले में ही पड़ा हुआ आपको दिखाई देगा।
तो अक्सर पानी छींटते रहता है। हाँ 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 हाँ।
और केला, तो जो केला है इसको भी पानी की बहुत आवश्यकता पड़ती है। इसलिए ये कहा गया है कि ये तीनों पानी के चेला हैं, यानी इनको पानी की अधिक आवश्यकता पड़ती है।
पानी ही इनकी ज़रूरत है, ज़्यादा ज़रूरत है, इसलिए पानी का चेला कहा गया है।
पानी ये इनका, हाँ, पानी का चेला कहा गया है कि पानी की अधिकता में ही ये जो है सुखी रहते हैं।
अच्छा, जैसे कि हमारे किसान भाई, हमारे देश के किसान भाई अगर जो अ, केले की खेती करना चाहते हैं, केला उगाना चाहते हैं, तो सबसे पहले अ, कैसी मिट्टी में केला उगता है या फिर अपने खेत को किस तरीके से उनको तैयार करना चाहिए?
जीवांश युक्त मिट्टी, जीवांश युक्त मिट्टी का मतलब ये है कि जिसका उर्वरा स्तर बहुत अधिक हो उसको हम जीवांश युक्त मिट्टी कहते हैं।
हम्म।
पैदावार बढ़ाने की जिसमें मिट्टी में क्षमता अधिक हो उसका, उसके लिए जो है जीवांश युक्त मिट्टी कहा जाता है।
हाँ।
दूसरे, इसके लिए दोमट या मटियार दोमट मिट्टी जो है अवश्य ज़रूरत पड़ती है। जो मिट्टी का सिलेक्शन करते हैं या जिस क्षेत्र का हम सिलेक्शन करते हैं, तो ये तो अवश्य है कि केला के लिए पानी की आवश्यकता अधिक पड़ती है, लेकिन उसके साथ-साथ ये भी आवश्यक है कि वो पानी भरा हुआ ना रहे। जल निकास वाली अच्छी, जल प्रबंध वाली अच्छी भूमि जो है वो केले के लिए सर्वोत्तम मानी जाती है।
हम्म। अच्छा, यानी कि ऐसी जगह चुने कि जहाँ पे जल निकासी की अ, जो सुविधा हो वो बराबर हो, जल जमा ना हो सके एक जगह।
जमा ना हो सके। ये
अच्छा, यहाँ पे मैं एक सवाल पूछना चाहूँगा आपसे कि मैंने एक जगह देखा है, हरियाणा में ही एक जगह देखा है कि अ, एक 15-20 फीट का गड्ढा खोद कर उसमें जो अ, धान के जो पुआल जो आखिर में जला दिए जाते हैं, उनको भर दिया गया क्योंकि पानी सोखने की क्षमता राख में होती है, और उसके ऊपर केले के पौध लगाए गए जो कि अच्छे खासे बड़े हो गए और उनमें फल फूल भी अच्छी तरीके से उम, व्यवस्थित रूप से आ रहे हैं। तो क्या हमारे किसान भाई इस तकनीक को भी अपना सकते हैं?
तकनीक को बिल्कुल अपनाया जा सकता है, लेकिन प्रश्न इस बात का है कि राख में केवल पोटास की मात्रा जो है वही अधिक होती है।
अच्छा।
उसमें जो आपने ये देखा है कि जो गड्ढा खोदा गया है और गड्ढा खोदने के बाद उसमें जो राख डाली गई है मिट्टी में, तो एक तो सबसे बड़ी बात यह है कि मिट्टी भुरभुरी हो गई। तो जड़ों का विकास, जितनी ही मिट्टी भुरभुरी होगी उतना ही जड़ों का विकास अच्छा होगा, जड़ का फैलाव ज़्यादा होगा।
जड़ का फैलाव, जगह भी उतनी हाँ।
अब जब जड़ों का विकास अच्छा होगा तो तना भी स्वस्थ होगा, तना स्वस्थ होगा तो पत्तियां भी अच्छी निकलेंगी।
जी।
जब पत्तियां अच्छी निकलेंगी तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया भी उसमें बहुत अच्छी होगी और उसमें फल भी बहुत अच्छे आएंगे। तो इस इस हिसाब से गड्ढा खोदना तो नितांत आवश्यक है।
हम्म।
भले ही वहाँ पर उसने उसने राख को भी डाला है तो अच्छा है, राख डालना जो है लाभप्रद है, लेकिन उसके साथ साथ सिर्फ केवल राख से ही काम नहीं चलता है, उसमें हमारे और भी उर्वरक और खाद की आवश्यकता पड़ती है।
अच्छा, ये तो थी अ, कि हमारे किसान भाई अपनी भूमि को किस तरीके से तैयार कर सकते हैं या कौन सी मिट्टी में केले के पौधे या केले की फसल को उगाई जा सकती है। अब बात करते हैं हम केले की किस्मों के बारे में। केले की किस्म अ, एक तो फल वाले होते हैं जो बाज़ार में बिकते हैं, जिनको सीधे अ, जिनका आहार से, अ, सेवन सीधे कर सकते हैं। एक और प्रकार होता है जिनकी सब्जियां बनाई जाती हैं। तो इन दोनों में कितना अंतर है?
जो फल के लिए जातियां हैं उनका अलग और जो सब्जी के लिए हैं उन वो प्रजातियां अलग हैं।
अच्छा।
जो फल के लिए जातियां हैं वो उसमें भी दो प्रकार की जातियां हैं, एक बौनी जात और एक ज़्यादा बढ़ने वाली जात।
हाँ। हम्म। यानी एक जिसकी अ, ऊंचाई कम और एक की ऊंचाई कुछ ज़्यादा। हम्म।
हाँ, अब जैसे बौनी जात है तो बौनी जात में हमारी बसराई डफार्फ है, ये दो मीटर से ज़्यादा नहीं बढ़ती है।
अच्छा।
तो जब ये दो मीटर से ज़्यादा नहीं बढ़ती है तो एक तो देखने में भी बहुत अच्छी लगती है और दूसरे जगह भी कम घेरती है।
हम्म।
दूसरी जो है हरी छाल का केला जो ज़्यादातर प्रचलित है वो भी बौनी जात में ही आता है। उसके बाद जो ज़्यादा बढ़ने वाली जातियां हैं उसमें एक तो है अल्पान, मालभोग, पुवन, ये जातियां हैं।
हम्म।
पुवन जाति जो है वो दक्षिण भारत की बहुत ही लोकप्रिय जो है वो जाति है और इसको ही वहाँ पर बहुत ज़्यादा उगाया जाता है।
अच्छा, जैसे कि आपने अभी एक बात बताई कि जो पूवन जाति है वो दक्षिण भारत में बहुत ही ज़्यादा लोकप्रिय है। दक्षिण भारत में उगाए जाने वाले केलों में अक्सर एक लालपन सा देखा गया है कि जब उनको काटा जाता है तो एक लाल रंग सा उसमें वो होता है, वो उसका कारण क्या है या फिर वो प्रजाति ही ऐसी है कि वो उसमें
देखिए, वो वो प्रजाति ही इस प्रकार की है। पुवन जो प्रजाति है वो उसमें हल्का सा गुलाबी रंग जो है उसमें होता है।
हम्म।
ये विशेषता है ब्रीडर की, जो जिस जो प्रजातियां बनाने के लिए जो ब्रीडर होता है उसकी ये विशेषता है कि वो किस क्षेत्र के लिए किस प्रकार की जात तैयार करें ताकि अधिक से अधिक उपज प्राप्त हो सके।
डॉक्टर साहब, आपको यहाँ पे रोकना चाहूँगा, वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का। दोस्तों, हम बात कर रहे थे प्रजातियों में, चर्चा को हम आगे बढ़ाएंगे, लेकिन वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का, तो आप कहीं मत जाइएगा, हम जल्द वापस आते हैं।
पुवाल अगर किसान के यहाँ पड़ा हुआ है तो पुवाल ले ले, गन्ने की पताई ले ले, है, या सूखी हुई घास पड़ी हुई हो तो उसको ले ले, उसको थावले को ढक दे।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो थावले को ढक देगा तो उससे जो है नमी बनी रहेगी, तो जल्दी जल्दी जो है हमको सिंचाई नहीं करनी पड़ेगी।
हम्म। दोस्तों, स्वागत है आप सबका ब्रेक के बाद। चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। डॉक्टर शुक्ला हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, ब्रेक पे जाने से पहले हमने फलों के बारे में जाना कि कौन सी प्रजातियां हमें फल देती हैं या जिनको हम फल के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं। अब जिनकी सब्जियां बनाई जाती हैं उन प्रजातियों के बारे में जानना चाहूँगा।
देखिए, सब्जी के लिए विशेष दो जातियां जो हैं, पहला है कोठिया और दूसरी है मुन्यन। ये जाति सब्जी के लिए ही विशेष है,
हम्म। तो यानी कि इन दोनों ये जो प्रजातियां हैं उनको विशेषतः हम सब्जियों के लिए ही उगाया जाता है।
सब्जी के लिए ही उगाया जाता है।
अच्छा, तो आ, ये तो हो गई प्रजातियों की बात। अब हम बात करते हैं कि जब हमारे किसान इनका रोपण करें तो किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए कि कितनी दूरी बनाए रखें या फिर रोपण किस तरीके से किया जाए कि उनको किसी तरीके का नुकसान ना हो।
केले का बाग लगाते समय सबसे पहले हमको ये देखना है कि पौधे से पौधे की दूरी और लाइन से लाइन की दूरी। यदि बौनी जात है तो दो बाई दो मीटर और यदि ऊंची बढ़ने वाली जात है तो हम दो दशमलव पाँच से लेकर के तीन मीटर लाइन से लाइन की दूरी या पौधे से पौधे की दूरी रखेंगे। अब हम उसी के अनुसार 50 बाई 50 बाई 50 यानी लंबाई चौड़ाई गुणा ऊंचाई का गड्ढा हम जो है मई में ही हम खोद करके डाल देते हैं।
हम्म। अच्छा।
मई में खोद करके डाल देने से उसमें जो है जो भी उसमें कीड़े के गंडे होंगे, लार्वा होंगे, प्यूपा होंगे, वो धूप में नष्ट हो जाएंगे।
हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा।
पंद्रह दिन तक गड्ढे को खुला पड़ा रहने देते हैं।
यानी कि ये प्रक्रिया जो है वो मई के महीने में, हाँ, तो ये बात ध्यान देने लायक है कि जो भी अ, शुरुआती प्रक्रिया है वो मई के महीने में ही शुरू कर देनी चाहिए।
मई के महीने में ही हम उसको 20 से 25 किलोग्राम गोबर की सड़ी हुई खाद, विशेषकर ये बात का ध्यान रखें कि सड़ी हुई शब्द जो है इस पर जरा जोर देने वाली बात है, नहीं तो बाद में दीमक लगने की संभावना बढ़ेगी। तो 20 से 25 किलो गोबर की सड़ी हुई खाद और उसमें पाँच सीसी, पाँच एम एल जो है वो क्लोरोपारीफास पाँच लीटर पानी में मिला करके और मिट्टी ऊपर की जो मिट्टी है उसमें मिला करके गड्ढे में हम भर देते हैं और गड्ढा भरने के बाद गड्ढे की सिंचाई कर देते हैं।
अच्छा।
सिंचाई कर देने के बाद जैसे ही गड्ढे में ओट आए वैसे ही जो है केले की पुत्तियाँ लगाई जाती हैं।
हुँ।
केले का बीज नहीं होता है, केले की पुत्तियाँ लगाई जाती हैं।
जी। हुँ।
तो पुत्तियाँ लगाते समय इस बात का ध्यान रखें कि पुत्तियाँ का आकार बिल्कुल तलवार की तरह होता है और उनका कंद जो है वो पूर्ण विकसित होना चाहिए।
हुँ। अच्छा, अर्ध विकसित होने में फिर वो
अर्ध विकसित होने में जो है उसमें जो है वो जड़ों का जो है देर से निकलेंगी और उनका विकास भी कम होगा।
अच्छा।
तो पूर्ण विकसित कंद और पुत्तियाँ तलवार के आकार की होनी चाहिए।
हुँ। जी।
ये दो तीन महीने की होती हैं तो उस समय ये पूर्ण विकसित होती हैं। इन पुत्तियों को उन पौधों के रूप में उस गड्ढों में लगा देते हैं
हुँ।
और उसके बाद तुरंत सिंचाई कर देते हैं।
अच्छा।
और फिर पाँच छः दिन के बाद दो बार चार सिंचाई जो है वो पाँच छः दिन के बाद हम जल्दी जल्दी करते हैं।
हुँ।
उसके बाद जाड़ों भर सिंचाई जो है वो हम सात दिन से लेकर के दस दिन तक जैसा मौसम हो उसके अंतराल पर सिंचाई करते रहते हैं।
अच्छा। हुँ। हुँ।
जैसे ही गर्मी का दिन फरवरी और जो है मार्च अप्रैल आता है उन दिनों में सिंचाई फिर हम जल्दी जल्दी प्रारंभ शुरू कर देते हैं।
हुँ, हुँ। अच्छा, यानी कि जब गर्मियों का दिन रहता है, जब मौसम में गर्माहट होती है, तब सिंचाई अ, कम अंतराल में करना चाहिए और सर्दियों के वक़्त में अंतराल को बढ़ा देना चाहिए।
अंतराल को गर्मियों के दिनों में अंतराल जो है वो कम हो जाएगा और सर्दियों में उसका अंतराल बढ़ जाएगा।
हाँ। बढ़ जाएगा। अच्छा जब अ, पुत्तियाँ अ, उम, रोप दी गई, तो उसके बाद कितने दिनों में वो पौध बढ़ इतनी बढ़ जाती है कि फिर उसमें हम बाकी की दवाइयाँ वगैरह डाल सकें?
हमको नाइट्रोजन, फास्फेट और पोटाश जो प्रति पौधा के हिसाब से 300 ग्राम नाइट्रोजन, 100 ग्राम फास्फेट और 300 ग्राम पोटाश प्रति पौधा हमको संस्कृत के रूप में बताया जाता है मृदा परीक्षण के आधार पर।
हुँ। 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 हुँ, अच्छा।
अब जब जो नाइट्रोजन को जो हम प्रयोग करते हैं वो अगस्त, सितंबर, अक्टूबर और उसके बाद फिर फरवरी और अप्रैल, मार्च का महीना बीच में छोड़ करके एक महीने का गैप दे के अप्रैल में देते हैं।
म अच्छा।
तो इस तरीके से जो 300 ग्राम हमारी नाइट्रोजन है उसको हम पांच भागों में बांट लेते हैं।
यानी कि जब जी। जी। अच्छा।
फास्फेट को जो है वो आधा रोपाई के समय ही डाल देते हैं हम गड्ढे में, और आधा रोपाई के बाद जैसे ही वो पौधे में विकास शुरू हो जाए उसको डाल देते हैं।
हुँ। जी। हुँ।
पुट, हमारी पोटास जो है उसको हम तीन भागों में बांट लेते हैं।
जी।
सौ ग्राम जो है उसको हम रोपाई के समय डाल देते हैं, उसके बाद फिर हम सितंबर में देते हैं और सितंबर के बाद फिर अक्टूबर छोड़ देते हैं और उसके बाद फिर हम नवंबर छोड़ देते हैं, दिसंबर छोड़ देते हैं, जाके फरवरी में जो है हम इसकी उसको डाल देते हैं।
अच्छा। हुँ। दोबारा से उसका प हाँ।
तो इस तरीके से नाइट्रोजन, फास्फेट और पोटास तीनों की जो संस्तुति है वो अलग-अलग रूप में कर देते हैं।
अच्छा, जैसे कि अभी आपने अ, थोड़ी देर पहले हमें ये बताया कि जब गर्मियों में सिंचाई सिंचाई की बात करूँगा, गर्मियों में सिंचाई ज़्यादा होती है, सर्दियों में कम होती है। सिंचाई करते वक़्त किन बातों का ध्यान रखना चाहिए?
सिंचाई करते समय एक तो सबसे बड़ी बात यह है कि हमने पानी दिया और हम आधा घंटा या एक घंटे के बाद देखें कि हमारे पानी भरा हुआ नहीं है, थावले में पानी भरा हुआ नहीं है, थावला मिट्टी पूर्ण तरीके से सेचुरेट हो गई, संतृप्त हो गई, सो लेकिन पानी जो है हमारा भरा हुआ नहीं है।
हुँ। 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 सोख ली गई जब तक, हाँ। हुँ।
गर्मी के दिनों में जब से ही फरवरी शुरू होती है उस समय मल्चिंग की आवश्यकता होती है।
अच्छा।
मल्चिंग का मतलब यह हुआ कि हम थावले में नमी को अधिक से अधिक समय तक बनाए रहें, इसके रोकने की, हाँ, रोकने की प्रक्रिया को मल्चिंग कहते हैं।
नमी को रोकने की प्रक्रिया को मल्चिंग कहते हैं। जी।
तो अब इसके लिए क्या है, पुवाल अगर किसान के यहाँ पड़ा हुआ है तो पुवाल ले ले, गन्ने की पताई ले ले, है, या सूखी हुई घास पड़ी हुई हो तो उसको ले ले, उसको थावले को ढक दे।
हुँ। जी। हुँ। हुँ।
तो थावले को ढक देगा तो उससे जो है नमी बनी रहेगी, तो जल्दी जल्दी जो है हमको सिंचाई नहीं करनी पड़ेगी और पर्याप्त मात्रा में नमी बनी रहेगी।
हुँ। हुँ। ढकने के बाद जो नमी है वो अपने अंदर ही रहेगी, वो बाहर कहीं नहीं जा सकती। जी।
अब पौधा जैसे ही विकसित होता है वैसे ही जो है इसमें से पुत्तियाँ उसके साइड से जो है वो पुत्तियाँ निकलना शुरू हो जाती हैं।
हुँ। हुँ।
तो इस बात का बहुत ध्यान रखना चाहिए कि पुत्ती को कभी बढ़ने नहीं देना चाहिए। तुरंत पुत्ती निकल करके ज़मीन के ऊपर अगर आती है तो उसको तुरंत काट दें,
अच्छा।
नहीं तो वो जो होगा क्या कि जो पौधे को, मुख्य पौधे को जो भोजन मिल रहा है वो खाना शुरू कर देगी तो पौधे का भोजन जो है कम हो जाएगा।
हुँ। कम हो जाएगा।
तो पुत्तियों को बिल्कुल साफ कर दिया जाता है, केवल वही पौधा जो हमने लगाया है उसी पौधे को, को, को जो है हम सरवाइव करते हैं।
तो ये अभी डॉक्टर साहब ने हमें बताया कि किस किन-किन बातों का ध्यान रखें जब केले की पौधों की सिंचाई हो रही हो। वक्त हो चला एक और छोटे से ब्रेक का, आप कहीं मत जाइएगा, हम जल्द वापस आते हैं। अगर अ, एक आम खरीदार बाज़ार में जाए तो कार्बाइड से पके हुए केले और जो अ, विधिवत जो तरीका होता है, दोनों तरीकों से पकाए हुए केले में अंतर कैसे कर सकते हैं?
दोस्तों स्वागत है आप सबका एक बार फिर से ब्रेक के बाद। चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। डॉक्टर साहब, ब्रेक पे जाने से पहले हमने सिंचाई पे बात की। अब जानना चाहेंगे कि ऐसे कौन सी कीट है जो अ, केले के पौधे पे लगने के सबसे ज़्यादा जिनके आसार होते हैं?
देखिए, एक तो पत्ती बनाना बीटिल है और दूसरा जो है जड़ व तना बीविल है।
हम्म।
ये मुख्य दो कीट हैं जो केले में लगते हैं।
अच्छा। हम्म। अच्छा।
तो पत्ती बनाना जो बीटिल है उसके लिए मिथाइल ओडिमेट 25 ईसी 1.25 जो है लीटर पर हेक्टर, या हम ये कहेंगे कि 125 एम एल एक प्रति पौधा इसका जो है पानी में मिला करके एक लीटर पानी में मिला में और छिड़काव कर दें।
हम्म।
और जो जड़ व तना बीटिल है उसके लिए कार्बोफ्यूरान अथवा फोरेट जो है टेन जी का है प्रति पौधा 25 ग्राम थावले में डाल दें और सिंचाई कर दें, तो इससे जो है हम कीटों से अपना पौधे की रक्षा कर सकते हैं।
रक्षा कर सकते हैं, अपने पौधे की रक्षा कर सकते हैं।
इसी तरीके से इसमें जो है मुख्य जो बीमारियां लगती हैं उसमें एक तो है पर्ण, पर्ण लाछन, पर्ण कहते हैं पत्ती के लिए, पत्ती लांछन यानी पत्ती को काटने वाली
हाँ, बीमारियाँ। जी। हम्म। हम्म। बीमारी।
जो है पत्ती में लगने वाली बीमारी है ये।
हम्म, हम्म, हम्म।
और इसके लिए कॉपर ऑक्सीक्लोराइड 0.3% का छिड़काव करते हैं।
अच्छा, अब केले की जो फसल है, अब उपज के बारे में इसकी बात करूँगा, तो कितनी उपज होती है और जब उम, केला जब विकसित होने हो रहा होता है, उस समय किन-किन बातों का ध्यान किसान भाइयों को रखना चाहिए?
देखिए, केले में जैसे ही फूल आता है, फूल आने के 23 से लेकर के 28 दिन के बीच में फलियां बनना शुरू हो जाती हैं और ये धीरे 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 जो है डंठल बढ़ता जाता है, फली बनती चली जाती है।
जी। जी। फली बनती चली जाती है।
100 से 140 दिन में ये जो है हमारा पूरी जो है घार जिसे कहते हैं, कहीं गहर कहते हैं, कहीं घार कहते हैं, ये पूर्ण पर हो जाती है।
हम्म। जी।
तो इसमें जो है जो केले के ऊपर एक धार सी होती है, ये होती है पहले तो होती है नुकीली टाइप की, फिर वो धीरे धीरे गोल हो जाती है और उसका पीलापन शुरू हो जाता है।
हम्म। हम्म। जी।
तो जैसे ही ये पीलापन शुरू हो जाता है उसी समय जो है तेज चाकू हो धारदार, उससे हम जो है इसको काट करके और हम ले आते हैं कहाँ, पकाने के लिए।
हम्म। काट दें। हम्म। अच्छा, यानी कि काटने के बाद अब पकाने की जो प्रक्रिया होती है वो तब शुरू होती है।
हाँ, तो अब पकाने के लिए हमको जो है सबसे पहले हमें ये देखना है कि कमरा हमारा जो है वो इस तरीके का है कि जिसमें हम घार पकाएंगे वो एयर टाइट हो जाएगा।
हम्म।
रखते समय इस बात का ध्यान रखें कि एक घार दूसरे घार पर दबाव न डाले।
अच्छा।
दबाव डालने पर होगा क्या कि अगर जब पकेगा तो दबने का डर है, तो सबसे ज़रूरी चीज़ ये हो गई।
हाँ, दबने का डर रहेगा। जी।
उसके बाद उसी कमरे में गोबर के जो उपले बनाते हैं, या तो उनको जलाकर या अंगीठी जला करके हम वहाँ पर हीट डेवलप करते हैं और कमरे को एयर टाइट बिल्कुल मिट्टी से लेस देते हैं चारों तरफ से, कहीं भी कोई झिरी ना रह जाए।
हुँ। जी, जी। हुँ। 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 अच्छा।
इस तरीके से 48 से 72 घंटे के अंदर जो है हमारा केला पक जाता है। और इस तरीके का पका हुआ केला जो है मीठा बहुत होता है और चित्तीदार होता है।
जी। हुँ।
लोग कहते हैं चित्तीदार केला, चित्तीदार केला कोई जात नहीं है, ये पकाने की विधि है जिसके कारण उसके जो छिलका है उस पर चित्ती पड़ जाती है, हाँ, और बहुत मीठा होता है।
हाँ। अच्छा। अच्छा। वो जो अ, विशेषताएँ हैं वो आ जाती हैं उसके अंदर। अच्छा। एक तरीका अक्सर हमें सुनने को मिलता है जो हम अक्सर अखबार में भी पढ़ते हैं कि अ, कार्बाइड्स का प्रयोग करके केले केलों को पकाया जाता है। वो अ, वो तरीका कैसा होता है? और वो जहाँ तक लोगों जहाँ तक पढ़ने को मिलता है वो ये भी सुना गया है कि वो काफ़ी हानिकारक होता है।
देखिए, केला ही नहीं, अधिकांश फल जो है वो कार्बाइड से पकाए जाते थे।
हुँ।
और कार्बाइड्स में चूंकि ये उसका गुण है कि जहाँ वो रखा जाता है वहाँ एकदम हीट डेवलप करता है, तो कार्बाइड से पकाने पर जो है बहुत जल्दी फल पक जाता है।
जी।
तो एक तो इसमें भंडारण की क्षमता नष्ट हो जाती है, दूसरे इसका स्वास्थ्य पर विपरीत प्रभाव पड़ता है।
अच्छा। हुँ।
इसलिए सरकार ने कार्बाइड से पकाने के लिए अब जो है प्रतिबंध लगा दिया है कि कार्बाइड से फल ना पकाए जाएं।
हुँ।
इसके लिए एक केमिकल अलग से और आता है,
जी।
वो केमिकल जो है एथ्रिल नाम का केमिकल है। और इस इसमें क्या करते हैं कि गहरों को इकट्ठा एक जगह पर रख दिया, रखने के बाद इस पर जो है बंद वही कमरे में ही रखा जाएगा, रख दिया और पत्तियों से ढक दिया, और पत्ती से ढकने के बाद फिर उस पर जो है बोरे से ढक देते हैं, मतलब दवा छिड़क दी और बोरों से ढक दिया, और ढकने के बाद उसे छोड़ देते हैं।
हुँ। हुँ, हुँ। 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 हुँ।
तो ये इससे जो केला पकता है वो केला बाजार में देखने में बहुत सुंदर होता है, पीलापन लिए हुए बहुत सुंदर होता है और इसका भंडारण क्षमता भी अधिक होती है।
हुँ। हुँ। अच्छा। अगर अ, एक आम खरीदार बाज़ार में जाए तो कार्बाइड से पके हुए केले और जो अ, विधिवत जो तरीका होता है, दोनों तरीकों से पकाए हुए केले में अंतर कैसे कर सकते हैं?
देखिए, कार्बाइड का पकाया हुआ केला और जो इस तरीके का पकाया हुआ केला है उसमें आप पहले दिन देखेंगे तो उसका कुछ रंग और होगा, और कार्बाइड वाले का रंग एकदम दूसरे दिन जो है वो बदल जाएगा, केला खराब होने लगेगा।
जी। अच्छा।
जबकि आपका जो विधियां हैं एंथ्रेल वाली और जो अंगीठी जला करके इन विधियों में केला, दूसरे दिन भी आप देखेंगे तो केले में कोई भी अंतर, हाँ, उसकी गुणवत्ता जो है अच्छी बनी रहती है।
हुँ, हुँ। हम्म, हम्म। कोई ज़्यादा अंतर नहीं आता। अच्छा। हम्म। तो यही खासकर जो अंतर है मोटे तौर पे यही है कि जो कार्बाइड से केला पकाया जाता है वो ज़्यादा दिन टिकता नहीं है, अगले दिन ही ख़राब हो जाता है। तो दर्शकों, अगली बार जब आप मार्केट से या बाज़ार से केला खरीदें तो इन बातों का ध्यान ज़रूर रखें। डॉक्टर साहब, आपकी तमाम जानकारियों के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।
आपको भी मैं यहाँ पर बुलाने के लिए जो है मैं महान आभारी हूँ कि आपने मुझे यहाँ स्टूडियो में बुलाया।
तो दोस्तों, ये थी केले की खेती और केले की फसल से जुड़ी कुछ अहम बातें। हम उम्मीद करते हैं कि आज का ये एपिसोड आपको बेहद पसंद आया होगा। आपकी जो भी राय हो स्क्रीन पे लिखे हुए पते पर हमें ज़रूर भेजें।
हमारा पता है 302 A Poseidon tower off Yari road, Versova, Andheri west, Mumbai चार शून्य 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 छः एक। हमारा ईमेल आईडी है B K K at green T V India dot com. आप हमें कॉल भी कर सकते हैं। हमारे फ़ोन नंबर हैं शून्य एक दो शून्य चार नौ आठ शून्य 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 और चार नौ आठ शून्य शून्य एक एक। अपने टीवी पर Green TV देखने के लिए अपने केबल ऑपरेटर या डीटीएच ऑपरेटर को तुरंत कॉल करें और हमें लिख भेजें info at green T V India dot com पर। एसएमएस या व्हाट्सएप करें नौ सात छः नौ पाँच सात सात शून्य चार नौ पर।
वक्त हो चला है विदा लेने का, तो हमें दीजिए इजाज़त और देखते रहिए Green TV.